आज मैं बना रही हूँ बहुत ही तीखी चटपटी सी आलू चाप की रेसिपी। आज हमारे यहाँ मौसम बहुत अच्छा है तो ऐसे में कुछ तीखा और चटपटा सा खाने का मन करता है। तो ये देखिए आप बहुत ही फूले फूले से और बहुत ही टेस्टी आलू चाप बनकर तैयार होते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। और आलू चाप तो हम सभी को पसंद बहुत ही आता है और ये हमारे यहाँ जिस तरीके से बनाया जाता है सेम प्रोसेस से बनाऊंगी, क्योंकि बहुत जगह थोड़ा थोड़ा डिफरेंट टाइप से बनाया जाता है। हर एक का अपना तरीका होता है बनाने का, कोई कुछ चीज़ एक्स्ट्रा डालता है, कोई कुछ चीज़ डालता है। तो मैं अपने घर में जैसा बनाती हूँ इस तरह से ही बनाकर आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ मैंने ले लिया है आठ दस कली लहसुन की, दो इंच टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे कूट लेंगे और इसे कूटने के बाद इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च ली है जिसे छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है, जिससे कि हमें इसे कूटने में आसानी हो। तो आप चाहें तो अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को छोटे छोटे पीसेस में काट भी सकते हैं, लेकिन थोड़ा कूटा हुआ रहता है तो ये जो आलू चाप बनता है ना उसमें टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। तो जब भी आप बनाएं तो इसे इस तरह से कूट कर ही बनाएं तो बहुत ही अच्छा आपका आलू चाप बनकर तैयार होगा। और धनिया भी मैंने काट लिया है। और अब कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में ही इसे बनाते हैं और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी मूंगफली। मूंगफली में से जब चटकने की आवाज़ आने लगे, ये अच्छे से भुन जाए तो इसे निकाल लेंगे। तो मुश्किल से एक से डेढ़ मिनट में ही मूंगफली अच्छी तरह से फ्राई हो जाता है। और इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी तेल में panchphoran डाल देंगे या आप अलग से थोड़ा सा सौंफ, जीरा और मेथी भी डाल सकते हैं। तो panchphoran में सौंफ, जीरा, मेथी, अजवाइन और थोड़ा सा कलौंजी मिला रहता है, इसीलिए इसे panchphoran कहते हैं। और इसी के साथ इसमें आधा चम्मच मैंने राई डाल दिया है। तो राई ज़रूर डालिएगा, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और कूटा हुआ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट जो था उसे मैंने डेढ़ चम्मच यहाँ डाल दिया है और इसे हल्का सा भून लेंगे। इसमें अब डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च को तोड़कर। लाल मिर्च को मुझे पहले डालना चाहिए था लेकिन मैं भूल गई, तो अभी डाल रही हूँ। तो इसे डालकर चला देंगे। अब अदरक, लहसुन, हरी मिर्च सब थोड़ा भून चुका है तो अब इसमें डाल देंगे बेसिक मसाले। तो यहाँ मैंने एक छोटा चम्मच लिया है haldi powder, एक छोटा चम्मच dhaniya powder लिया है, आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है jeera powder और एक छोटा चम्मच लिया है मैंने लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, मतलब बच्चे अगर आपके यहाँ हो तो आप कम डालिए या नहीं डालिए, पर आलू चाप जो बनता है वो थोड़ा चटपटा और तीखा ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने यहाँ लाल मिर्च डाला है।
और इसमें पाँच मीडियम साइज़ के मैंने उबले हुए आलू यहाँ डाल दिए हैं और इसे तोड़ कर डालें। अगर ग्रेट करके डालेंगे तो वो टेस्ट नहीं आता है, वो मज़ा नहीं आता खाने में, तो तोड़ कर ही इसे डालें तो अच्छा लगता है खाने में। तो सारे आलू को हाथों से मैंने तोड़ दिया है। अब इसे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। तो अब आलू को भी थोड़ा सा भुनना है, तो अब इसे दो तीन मिनट भून लेंगे और इसे अच्छी तरह से जो आलू के गांठें हैं उन्हें अच्छी तरह से मैश कर देंगे और इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच garam masala, स्वाद के अनुसार नमक और ढेर सारा बारीक कटा हुआ धनिया और जो मूंगफली को मैंने फ्राई करके रखा था उसको भी डाल देंगे। तो मूंगफली भी डालिए आप और चाहे तो आप हरी मटर को भी यहाँ डाल सकते हैं, थोड़ा सा स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हैं, पर जनरली इसी तरह से आलू चाप बनता है, उसका मसाला ऐसे ही तैयार होता है, तो इसलिए मैं यहाँ कुछ और ऐड नहीं कर रही हूँ। अब इसे दो मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे, जिससे कि आलू अच्छी तरह से भुन जाए। आलू अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा ये भुना हुआ आलू देखने में लगता है। आप इसे ऐसे भी खाएं तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो प्लेट में निकाल कर इसे ठंडा होने देंगे। तो जब तक आलू ठंडा हो रहा है, आइए आलू चाप के लिए एक अच्छी सी तीखी सी चटपटी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है धनिया एक मुट्ठी ले लिया है, दो हरी मिर्च लिया है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लिया है और तीन चार कली लहसुन का मैंने लिया है। और इसमें डाल दिया है मैंने दो चम्मच दही और इसके बाद इसमें डाला है नमक। तो इसके अलावा मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है और पानी भी नहीं डालेंगे, इसे ऐसे ही पीस लेंगे। तो दही की वजह से ये अच्छी तरह से पीस जाता है। तो रेस्टोरेंट वगैरह में इसी तरह से रेस्टोरेंट स्टाइल चटनी बनती है, जो हल्का सा क्रीमी होता है और ग्रीन भी कलर इसी तरह का आता है। तो चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसमें चटनी बनकर तैयार है। अब इसे साइड में रख देंगे और आलू भी अब ठंडा हो चुका है। हाथों में हल्का सा तेल लगा लेंगे और एक थोड़ी बड़ी लोई निकाल लेंगे आलू की। तो इस तरह का देखिए जितना मैंने लिया है, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत छोटा भी नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा ले लें आलू तो फिर लगे कि आलू आलू ही है, और बहुत कम लेंगे तो लगेगा कि आलू चाप में बेसन ही बेसन हम खा रहे हैं। तो मीडियम ही लेना है हमें और मीडियम साइज़ की टिक्की हमें बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये दूसरी टिक्की मैं बना रही हूँ। इसी तरह से हल्का हाथों से प्रेस करते हुए बना लें और आलू जब ठंडा हो जाता है तो बहुत ही ईज़िली ये टिक्की बन जाती है। तो ये देखिए दूसरी टिक्की भी बनकर तैयार हो चुकी। तो इसी तरह से सब टिक्की बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे टिक्की बना लिए हैं। टोटल कितना बना है इसमें, आठ टिक्की बनी है।
तो मैंने यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए थे तो उसमें आठ टिक्की बना है। अब आइए बेसन का घोल बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने डेढ़ कप बेसन लिया है और इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल दिया है और आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच haldi powder डाल दिया है और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और इसमें जो कुटा हुआ अदरक, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट है ना, उसको डाल देंगे। तो इसीलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा कूट कर रखा था क्योंकि बेसन में भी मुझे डालना था और स्टफिंग में भी मुझे डालना था। तो इससे क्या होता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जब भी आप आलू चाप बनाएं तो क्या करें कि इसे अच्छी तरह से कूट कर इन सारी चीज़ों को डालें। तो अब इमाम दस्ता में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के बेसन में मिला दिया। अब इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे, ज़्यादा पानी इकट्ठा नहीं डालेंगे, पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो बेसन का हमें गाढ़ा घोल तैयार करना है, बहुत ज़्यादा पतला घोल हमें नहीं तैयार करना है। तो स्पैचुला से अच्छी तरह से ये मिक्स नहीं हो रहा था तो मैंने इसे निकाल दिया। अब विस्कर से इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तब इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से रेडी हो चुका है और इतना ही गाढ़ा हमें चाहिए। तो मैं चम्मच से आपको दिखा दे रही हूँ कि कितना गाढ़ा ये होना चाहिए। तो चम्मच से जब मैं गिरा रही हूँ तो ये देख सकते हैं आप कि बहुत ज़्यादा ये पतला नहीं है। तो चम्मच को उल्टा करके भी देखिए तो ये ट्रांसपेरेंट बिल्कुल नहीं हो रहा है और बेसन अच्छी तरह से चम्मच के ऊपर कोट हुआ है। तो ऐसा ही हमें चाहिए बेसन का घोल। और इसमें एक चुटकी मैंने डाल दिया है खाने वाला सोडा, बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, सिर्फ एक चुटकी मैंने डाला है और इसे अच्छी तरह से बेसन में मिक्स कर दिया है। तो इससे क्या होगा कि आलू चाप खूब फूले फूले से और अच्छे बनते हैं। तो बे, बेसन का घोल भी तैयार हो गया है, टिक्की भी तैयार हो गई है। अब आइए इसको फ्राई करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने तेल रख दिया था, वो मीडियम हॉट गर्म हो चुका है। अब टिक्की को बेसन में डिप करेंगे और निकाल कर इसे कढ़ाई में डाल देंगे। तो बहुत ही आराम से इसे डालिएगा, ऐसा नहीं कि जल्दीबाजी में अपने ऊपर छींटे आ जाएं, धीरे से डालिएगा। तो अभी मैंने दो ही डाला है इसमें, क्योंकि तीन अगर मैं डालती तो बहुत ज़्यादा हो जाता और इसे पलटने में आसानी नहीं होती। तो ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से फूल जाता है और बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है। तो थोड़ा बेसन का घोल मैंने गाढ़ा इसीलिए रखा है क्योंकि जो आलू चाप के ऊपर का जो कोटिंग होती है बेसन की, हल्का मोटा होता है। बहुत पतला रहेगा तो तेल भी बहुत ज़्यादा पिएगा और आलू अंदर से दिखेंगे पूरे और अच्छे भी नहीं बनेंगे, फटे-फटे से बनेंगे। तो ये देख सकते हैं कि आलू चाप को मैं जब फ्राई कर रही हूँ तो बेसन कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है।
और ये छोटे-छोटे से जो बूंदी जैसे है ना, इसे निकाल कर प्लेट में अलग कर लेंगे, क्योंकि वो अच्छी तरह से अब पक चुके हैं और वो खाने में काफ़ी कुरकुरे लगते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है उसे खाने में। तो ये अब पक चुका है और इसे पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, क्योंकि बेसन ही जो ऊपर लगा हो तो उसे हमें पकाना होता है, अंदर आलू तो अच्छी तरह से पका ही रहता है। तो दो से ढाई मिनट में ये अच्छी तरह से पक जाता है। अब इसे निकाल लेंगे। तो इसी तरह से सारे आलू चाप को फ्राई कर लेंगे। और हरी मिर्च को मैंने यहाँ पे जो बेसन का घोल बच गया था उसमें तीन चार हरी मिर्च मैंने डाल दिया है, काट करके मैंने हरी मिर्च को इसमें डाला है, जिससे कि ये तेल में जाकर फटे नहीं। उसे भी बेसन में लपेट कर फ्राई कर लिया है। तो आलू चाप के साथ फ्राई किया हुआ हरी मिर्च बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देख सकते हैं आप कितने फूले फूले से बढ़िया से आलू चाप बनकर तैयार हुए हैं। और इसे मैं एक तोड़ कर दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए, ये अंदर तक कितनी अच्छी तरह से भरा हुआ है। और इसका जो बेसन का लेयर है ये देखिए, वो चिपका भी नहीं है, इसीलिए तो ये फूला फूला सा बना था। तो इसी तरह से आलू चाप बनाइए। ये तो हम लोग बचपन से खाते आए हैं और इसे भी देखकर मुंह में पानी आ जा रहा है। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइएगा। आप लोग मेरे वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा, जिससे कि हमें लगे कि मेरी मेहनत सफल हो रही है। तो ये देखिए, इसे चटनी के साथ खाइए, सॉस के साथ खाइए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। Take care and bye.